Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम आपको कराएंगे class twelfth chapter two inverse trigonometric functions miscellaneous exercise का क्वेश्चन नंबर 9 और क्वेश्चन नंबर 10। तो क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं पहले, क्या बोला है, प्रूव that tan inverse, यहाँ पे क्या है ये इनवर्स, रूट क्या है एक्स इक्वल्स टू में क्या है one by two cos inverse one minus का एक्स अपॉन में वन प्लस का एक्स, एक्स बिलोंग करेगा जीरो और वन से। तो अब देखो ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है, क्योंकि आपको याद होना चाहिए कि कोस टू थीटा किसके इक्वल होता है, वन माइनस का टेन स्क्वायर थीटा अपॉन में वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा। अब आप बोलोगे इसमें से क्या लेके चलें हम, लेफ्ट हैंड साइड लेके चलें या राइट हैंड साइड लेके चलें। तो यहाँ पे देखो कौन सी साइड लेके चलेंगे हम, यहाँ पे जिस साइड ज़्यादा टर्म हो। अब यहाँ पे क्या है, दो टर्म है, दिख रही है आपको क्लियरली, तो हम इसी साइड को लेके चलेंगे, टेकिंग आर एच एस। अब यहाँ पे देखो वन माइनस का एक्स है, वन प्लस का एक्स है, इस फॉर्म में लेके आना है ये, ताकि हमारे पास क्या जाए कोस टू थीटा यहाँ पे आ जाए, फिर कोस इनवर्स से कोस को कैंसिल कर सकूँ मैं। तो अगर मैंने इस फॉर्म में लेके आना है तो हमने एक्स की जगह क्या रखना पड़ेगा, टेन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से पुट करेंगे, पुट एक्स इक्वल्स टू में टेन स्क्वायर थीटा। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब मैं अगर यहाँ से थीटा की वैल्यू निकालना चाहूँ तो वो क्या आएगी, रूट बोथ साइड कर देते हैं, इस रूट से ये स्क्वायर कैंसिल और ये यहाँ पे क्या आ गया, रूट के अंदर एक्स आ गया। यहाँ पे क्या बच गया, रूट एक्स, और इस साइड क्या बच गया, टेन थीटा। अब मैं टेन को उस साइड लेके जाऊँ तो क्या हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा, तो थीटा किसके इक्वल आ जाएगा, टेन इनवर्स रूट के अंदर एक्स के। ये हमने यहाँ से थीटा की वैल्यू निकाल ली। अब आगे इसको सोल्व करते हैं, आर एच एस लेनी है हमने, तो one by two cos inverse one minus का एक्स वन प्लस का एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करेंगे, टेन स्क्वायर थीटा। तो one by two cos inverse x one minus का टेन स्क्वायर थीटा, नीचे क्या है वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से क्या जाएगा one by two cos inverse, ये किसके इक्वल है, कोस टू थीटा के इक्वल है, तो ये आ गया कोस टू थीटा। अब यहाँ से क्या होएगा, कोस इनवर्स से कोस कैंसिल, ये आ गया वन बाई टू में टू थीटा, तो टू से टू कैंसिल, थीटा और थीटा हमारे पास किसके इक्वल था, इक्वेशन वन मान लो इसको, टेन इनवर्स रूट एक्स के, यहाँ से लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। ये हमारे पास क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है, देख सकते हो आप, लेफ्ट हैंड साइड क्या हमारे पास टेन इनवर्स रूट एक्स, तो हम यहाँ पे लिख देंगे hence proved L H S equals to में आर एच एस। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर 9। इसमें आपको क्या करना है, बस फॉर्मूला याद होना चाहिए, कोस टू थीटा का किसके इक्वल होता है, वन माइनस का टेन स्क्वायर थीटा अपॉन में वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा। फिर आपने देखना होगा भी कैसे कन्वर्ट करें कि कोस इनवर्स से कोस को कैंसिल करें और फिर हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड आ जाए टेन इनवर्स रूट एक्स। ठीक है, तो I hope आपको अच्छे समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन।
तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, देखो प्रूव that cot inverse, और यहाँ पे क्या है, ये जो एंगल है वो क्या है, वन प्लस का साइन एक्स रूट के अंदर प्लस में वन माइनस का साइन एक्स ये भी रूट के अंदर, और अपॉन में वन माइनस का साइन एक्स रूट के अंदर माइनस का वन माइनस का साइन एक्स और क्या है रूट है, इक्वल टू किसके है एक्स बाई टू के, हमने यहाँ पे प्रूव करना है। तो देखो इसको कौन से मेथड से करेंगे, यहाँ पे हम अगर इसको रैशनलाइज कर दें तो ईजी हो जाएगा, तो इसको रैशनलाइज कर देते हैं वही पहले। तो यहाँ से देखना स्टेप बाय स्टेप अच्छे से, वन प्लस का साइन एक्स, ठीक है, वन माइनस का साइन एक्स, नीचे क्या है रूट के अंदर है वन माइनस का साइन एक्स, फिर माइनस का है रूट के अंदर वन माइनस का साइन एक्स। अब इसको रैशनलाइज कैसे करते हैं आपको पता ही है, जो डिनोमिनेटर में होता है उसका साइन चेंज कर देते हैं और ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा वन प्लस का साइन एक्स प्लस का, और जो यहाँ पे क्या है वन माइनस का साइन एक्स है ना, तो ये आ जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव निशान आएगा, सॉरी आप चेंज कर लेना, ठीक है। अब देखो वन प्लस का साइन एक्स, यहाँ पे नेगेटिव था ये पॉजिटिव चेंज हो गया, अब यहाँ पे वन माइनस का साइन एक्स, फिर नीचे क्या ऐसे ही वन प्लस का साइन एक्स प्लस में वन माइनस का साइन एक्स, इसे बोलते हैं रैशनलाइज। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब इसको आगे सोल्व करके देखो, A plus B, A plus B, तो मैं कह सकता हूँ कि ए प्लस बी का स्क्वायर, तो यहाँ से लिखेंगे ए यानी कि one plus sine x plus में बी वन माइनस का साइन एक्स और इसका पूरा का स्क्वायर। अब नीचे देखो A plus A minus B A plus B, A square minus B square वाला फॉर्मूला याद होगा आपको, तो यहाँ से क्या जाएगा ए का स्क्वायर माइनस का बी का स्क्वायर। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब देखो इसको सोल्व करते हैं, ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है आपको पता है, A square plus B square plus two A B. तो ए स्क्वायर क्या होगा हमारे पास, वन प्लस साइन एक्स का स्क्वायर रूट के अंदर है जो, प्लस में बी स्क्वायर यानी कि वन माइनस का साइन एक्स और रूट के अंदर इसका स्क्वायर, प्लस में two A B, two A क्या है रूट वन प्लस का साइन एक्स, बी क्या है रूट वन माइनस का साइन एक्स, ये आप थोड़ा स्पेस नहीं है यहाँ पे समझ लेना, ठीक है। तो इसके नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास A square minus B square, तो इसको खोल लेंगे, यहाँ से देखो रूट से स्क्वायर कैंसिल, तो क्या गया वन प्लस का साइन एक्स, तो वन प्लस का साइन एक्स, क्लियर है यहाँ तक। और माइनस का देखो माइनस का वन प्लस का साइन एक्स, माइनस का वन प्लस का साइन एक्स, अब इसको आगे सोल्व करते हैं, यहाँ से रूट से स्क्वायर कैंसिल, तो ये क्या बच गया वन, यहाँ से बच गया वन, यहाँ से बच गया, ठीक है। और ये क्या है प्लस का साइन एक्स माइनस का साइन एक्स कैंसिल, तो वन वन क्या है टू और टू यहाँ से, तो टू प्लस टू फोर, तो पहले हम यहाँ पे टू प्लस टू ही लिखेंगे, टू प्लस टू। अब यहाँ पे देखो क्या है, वन प्लस का साइन एक्स रूट के अंदर, वन माइनस का साइन एक्स, तो A plus B A minus B A square minus B square, तो यहाँ से आ जाएगा वन का स्क्वायर वन होता है और माइनस का रूट साइन एक्स का स्क्वायर, क्योंकि बी यहाँ पे क्या है साइन एक्स है। क्लियर है यहाँ तक। नीचे क्या बचेगा देखो, वन से ये वन कैंसिल, बच गया क्या साइन एक्स, यहाँ से साइन एक्स, यहाँ से टू साइन एक्स। अब इससे आगे सोल्व करेंगे, देखो टू प्लस टू है यहाँ पे, तो टू कॉमन ले दे, टू कॉमन आ गया भाई, अंदर क्या बच गया वन, यहाँ से प्लस का वन माइनस का साइन स्क्वायर एक्स क्या होता है कोस स्क्वायर एक्स, तो कोस स्क्वायर एक्स हो गया रूट के अंदर। नीचे क्या है टू साइन एक्स, तो टू साइन एक्स आ गया भाई। अब टू से टू कैंसिल, यहाँ से क्या बच गया वन प्लस का कोस स्क्वायर एक्स और नीचे क्या है साइन एक्स, तो देखो रूट से स्क्वायर कैंसिल कर देंगे, यहाँ से आ जाएगा वन प्लस का कोस एक्स अपॉन में क्या साइन एक्स। क्लियर है यहाँ तक, बिल्कुल क्लियर है। अब हमारे पास क्या था कोट इनवर्स भी था ना साथ में, तो अब इसको सोल्व करते हैं, कोट इनवर्स और ये क्या आ गया वन प्लस का कोस एक्स अपॉन में साइन एक्स। अब इसको सोल्व कर लेते हैं भाई इजी से। देखो वन प्लस का कोस एक्स है ना, तो इसका फॉर्मूला होता है two cos square x by two, और साइन एक्स का भी फॉर्मूला होता है, एंगल हाफ हो जाता है इसमें, sine two sine x by two और कोस एक्स बाई टू। तो कोस एक्स बाई टू से एक पावर कैंसिल, एक पावर बच गई हमारे पास यहाँ पे, तो हम कह देंगे यहाँ से आ जाएगा कोट इनवर्स। देखो ऊपर क्या बचा है कोस एक्स बाई टू और नीचे क्या बचा है साइन एक्स बाई टू, क्योंकि टू से भी टू कैंसिल हो गया। तो क्या होता है कोस बाई साइन क्या होता है आपको पता होगा, कोट होता है, तो कोट एक्स बाई टू, तो कोट इनवर्स से कोट कैंसिल, ये आ गया हमारे पास क्या है राइट हैंड साइड है, तो L H S equals to में आर एच एस। ये था क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास। I hope आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। इसमें हमने क्या किया देखो, सिंपली रैशनलाइज किया, फिर रैशनलाइज करने के बाद जो टर्म आई उसको हमने यहाँ पे आगे सोल्व किया। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइन और क्वेश्चन नंबर टेन, दोनों क्वेश्चन I hope आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, अदरवाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching, have a nice day.